हेलो दोस्तों, आप लोगों ने अपने घर में चूहों को जरूर देखा होगा और आप लोगों को चूहों की एक खासियत का भी पता होगा कि चूहे घर के हर सामान को कुतर देते हैं। चूहे घर में मौजूद किताबों, कपड़ों, अखबारों, प्लास्टिक की तारों और लकड़ी के सामान को भी कुतर देते हैं। तो दोस्तों, चूहे ऐसा क्यों करते हैं? वो घर के हर सामान को क्यों कुतरते हैं? तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरे विस्तार से समझाएंगे कि चूहों की ऐसी क्या मजबूरी है कि वो घर के हर सामान को कुतर देते हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। देखिए दोस्तों, आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि घर के सामान जैसे कपड़े, किताबें या अखबार आदि, इन सबको कुतरने से चूहों का पेट तो नहीं भरता, ना ही वो सामान को खा सकते और ना ही वो पचा सकते। फिर भी वो इतने मजबूर हैं कि वो घर के हर सामान को कुतरते रहते हैं। देखिए दोस्तों, चूहों की इस मजबूरी का कारण है उनके दांत। जी हाँ दोस्तों, चूहे के आगे के दो दांतों की बढ़ोतरी बहुत जल्दी होती रहती है, यानी चूहे के आगे के दांत तेजी से बढ़ते रहते हैं। चूहों के दांत एक साल में दो से तीन इंच यानी पाँच सेंटीमीटर से लेकर आठ सेंटीमीटर तक बढ़ जाते हैं और इसी मजबूरी के कारण चूहे अपने दांतों को समय-समय पर घिसाते रहने के लिए घर की दीवारों, सीमेंट, पत्थर, किताबों, कपड़ों, तारों या प्लास्टिक की चीज़ों को कुतरते रहते हैं ताकि उनके दांत जितने जल्दी बढ़ते हैं उतने ही साथ-साथ में घिसते रहें। अगर चूहे घर के सामान को कुतरना छोड़ दें तो उनके दांत पाँच से आठ सेंटीमीटर तक बढ़ जाएंगे, जिनकी वजह से चूहों का जबड़ा फट जाएगा और बहुत बड़े दांतों की वजह से चूहे खाने पीने की चीज़ों को भी सही से खा नहीं पाएंगे। तो दोस्तों, कहने का मतलब है कि घर के सामान को कुतरना चूहों की मजबूरी है, ना कि आदत। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को चूहों के बारे में यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।